नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel biology zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वह है Phylum Aschelminthes अथवा Nemathelminthes के बारे में बात करने वाले हैं। इससे मोस्टली देखिए, इसमें मोस्टली जो पढ़ना है हम लोगों को निमेटोड्स पढ़ना है, Nematoda, ठीक है, Nematoda जिसमें शामिल किया गया है स्केरिस को, ठीक है, जिसमें स्केरिस को शामिल किया गया है। तो चलिए Aschelminthes अथवा इसका दूसरा नाम है Aschelminthes का Nemathelminthes, इसके बारे में देख लिया जाए। देखिए आल्सो कॉल्ड राउंड वर्म, इनमें मुख्य रूप से जो शामिल किए गए हैं राउंड वर्म शामिल किए गए हैं, गोल कृमि को शामिल किया गया है। और देखिए राउंड वर्म मैंने इसलिए यहाँ पर रखा है कि यह मुख्य रूप से जो इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा Nematoda क्लास, ठीक है, Nematoda क्लास जिसमें शामिल है स्केरिस, इसके लिए सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है राउंड वर्म। इसी तरीके से कह दिया जाता है कि Aschelminthes अथवा Nemathelminthes को क्या कहा जाता है, तो ये राउंड वर्म के नाम से ये भी जाने जाते हैं, लेकिन मोस्टली यूज किया गया है Nematoda क्लास के लिए, Nematoda क्लास में भी स्केरिस के लिए, ठीक है। चलिए दूसरा जो पॉइंट्स है वह है Gegenbaur established the phylum Nemathelminthes. Gegenbaur established means स्थापना करना, गेगनबार ने स्थापना किया Phylum Nemathelminthes की, ठीक है, Phylum Nemathelminthes की स्थापना किसने किया, गेगनबार ने किया, ठीक है। अगला पॉइंट्स क्या है कि it include, इसमें जो शामिल किया गया है round worm and thread worm, इन दोनों को भी शामिल किया गया, राउंड वर्म को भी शामिल किया गया इसमें और इसके साथ साथ थ्रेड वर्म को भी शामिल किया गया है, ठीक है। अगला पॉइंट्स कह रहा है कि फाउंड इन फ्रेश वाटर, ये कहाँ पाए जाते हैं, फ्रेश वाटर में भी हो सकते हैं, सी वाटर में भी हो सकते हैं, अथवा आप कह सकते हैं फ्री लिविंग हो सकते हैं, ठीक है, free living, soil humus rich soil, ठीक है, रिच सॉइल में एज अ पैरासाइट, और ये परजीवी के रूप में भी हो सकते हैं, पैरासाइट भी हो सकते हैं, ठीक है, फ्री लिविंग अथवा पैरासाइट भी हो सकते हैं, एंड कॉज हेल्थ प्रॉब्लम, और जिसके कारण स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। और ये क्या उत्पन्न करती हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए जो है ये समस्या उत्पन्न करती हैं स्वास्थ्य के लिए, ठीक है। अगली खास बात क्या है कि shows tube within tube, very very most important, very very most important, इस फाइलम से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट, आप इसे ध्यान रखिएगा दोस्त, shows tube within tube plan, ठीक है, कि इन ट्यूब के भीतर ट्यूब का प्लान यह प्रदर्शित करता है, ठीक है, ट्यूब के भीतर ट्यूब प्लान यह प्रदर्शित करता है कौन, Aschelminthes अथवा Nemathelminthes, ये बात ध्यान रखिएगा, यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि बाइलेटरल सिमेट्री, इसमें जो सममिति, जो सिमेट्री होती है कैसी होती है, बाइलेटरल होती है, ठीक है, द्विपार्श्वीय होती है, अर्थात इसे दो बराबर भागों में एक ही जो है प्लेन से इसे डिवाइड कर सकते हैं। स्यूडोसिलोमेट, और यह ये भी बात आप इसमें ध्यान रखिएगा कि यह कैसा होता है, स्यूडोसिलोमेट प्रकार का होता है, ठीक है, स्यूडोसिलोमेट, इसे ध्यान रखिएगा।
और इसकी जो बॉडी वॉल होती है, बॉडी वॉल अथवा जर्म लेयर कहें आप, बॉडी वॉल अथवा जर्म लेयर कैसी होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, अर्थात इसमें तीन लेयर पाई जाती है। एक तो क्यूटिकल हो जाती है, दूसरी एपिडर्मिस होती है और तीसरी मस्कुलर लेयर होती है। Cuticle, epidermis, muscular layer. देखिए अगली खास बात क्या है इसमें, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो शरीर का संगठन का लेवल होता है, जो स्तर होता है, शरीर के संगठन का स्तर होता है, किस प्रकार का होता है, तो ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है, अर्थात इसमें अंग तंत्र स्तर का होता है, ठीक है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। और अगली बात यह है कि बॉडी कैविटीज में क्या कही जाती है, तो बॉडी कैविटी को कहा जाता है स्यूडोसिलोम, ठीक है, स्यूडोसील कहा जाता है बॉडी कैविटी को, ठीक है। अब देखिए हम एक चीज और बता दें, स्यूडोसील है तो यहां पर एक स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड होता है, ठीक है, स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड, यह आप जरूर ध्यान रखिएगा कि स्यूडोसिलोमिक जो फ्लूइड होता है यह किसमें होता है, Aschelminthes अथवा Nemathelminthes में होता है स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड, ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। अगली बात यह है कि no distinct head, distinct means अलग, इसमें अलग से हेड नहीं होता है, ठीक है, इसमें अलग से हेड नहीं होता है। इस फाइलम के सदस्य में Aschelminthes अथवा Nemathelminthes चल रहा है, जो आप जान रहे हैं कि इसमें अलग से हेड नहीं होता है, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है भाई, देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट प्रकार का होता है, अर्थात ये पूर्ण विकसित होता है डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र इसमें कंप्लीट होता है। With mouth and anus, mouth भी होता है और एनस भी होता है, ठीक है। एंड स्पेशलाइज्ड फायरिंग्स, और इसके साथ साथ कुछ विशेष प्रकार की स्पेशल फायरिंग्स भी होती है, ठीक है। अगला पॉइंट कह रहा है कि बोथ रिस्पायरेटरी, यानी दोनों रिस्पायरेटरी एंड सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी रिस्पायरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम आर अब्सेंट. इसमें रिस्पायरेटरी सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम दोनों अनुपस्थित होते हैं, अर्थात एब्सेंट होते हैं, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखिए क्या है, डबल स्टार लगा हुआ है दोस्त, excretion with the help of protonephridia. इसमें जो उत्सर्जन होता है किसकी सहायता से होता है, तो प्रोटोनेफ्रीडिया की सहायता से होता है इसमें उत्सर्जन, प्रोटोनेफ्रीडिया एंड कैनाल। और यह प्रोटोनेफ्रीडिया मोस्टली एच शेप्ड होता है, किस आकार का होता है, एच आकार का होता है, ठीक है। और इसका जो नर्वस सिस्टम है, नर्वस सिस्टम, ठीक है, देखिए जो नर्वस सिस्टम होता है सरकमफेरेंजियल नर्व रिंग होती है इसमें, ठीक है, circumpharyngeal nerve ring and six longitudinal nerve cord, और इसमें छह जो है लॉन्गिट्यूडनल नर्व कार्ड भी होती हैं, किसमें, नर्वस सिस्टम में। तो आप ऐसा ध्यान रखिए कि नर्वस सिस्टम में सरकमफेरेंजियल फेरेंजियल नर्व रिंग होती हैं और छठ जो है लॉन्गिट्यूडनल नर्व कार्ड होती हैं, ठीक है। और इसकी खास बात देखिए दोस्त, इसमें जो रिप्रोडक्स, रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वेल डेवलप होता है, पूर्ण विकसित प्रकार का होता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, अर्थात ये भी बहुत मजा लेता है, ठीक है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जनन तंत्र इसमें जो है बहुत विकसित प्रकार का होता है, ठीक है, वेल डेवलप होता है। और ये कैसे होते हैं, यूनिसेक्सुअल, एक लिंगी, इस कंडीशन को कहते हैं डायोसियस। आ गया दोस्त, अभी तक बाइसेक्सुअल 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 चलते चले आ रहे थे, लेकिन अब यहां आ गया यूनिसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल मतलब एक जो होगा, एक पूरा इसका जो जंतु होगा उसमें एक ही लिंग रहेगा, चाहे वो नर लिंग हो चाहे मादा लिंग हो, ठीक है, इसे कहते हैं यूनिसेक्सुअल। और इस कंडीशन क्या कहलाती है? डायोसियस। और इसमें सेक्सुअल डाइमार्फिज्म कंडीशन देखने को मिलती है, ठीक है, लैंगिक द्विरूपता, लैंगिक द्विरूपता यहां पर देखने को मिलती है। क्यों लैंगिक द्विरूपता? क्योंकि दो जो एनिमल हैं, दो जो जंतु हैं, दोनों में अलग अलग लिंग हैं, एक में मेल, मेल है और दूसरे में फीमेल लिंग है, ऐसा आप कहिए। और यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन की क्रिया है, निषेचन की क्रिया इंटरनल होती है, आंतरिक होती है। इसमें निषेचन कहाँ होता है? शरीर के अंदर होता है, इंटरनल होता है। और इसकी खास बात और क्या है कि इग जो इसका होता है, अंडे जो होते हैं विद काइटिनस सेल, और बिल्कुल काइटिनस सेल के साथ होते हैं इसके इग, ठीक है। और क्लीवेज जो है इसमें डिटरमाइन एंड स्पाइरल, इसमें जो क्लीवेज होता है, विदलन होता है, डिटरमाइंड और स्पाइरल प्रकार का होता है। और इसकी खास बात क्या है दोस्त, इसे जरा ध्यान रखिएगा कि जो Phylum Aschelminthes है is divided into five class, ये पांच क्लास में इसको बांटा गया है, Aschelminthes अथवा Nemathelminthes, Nemathelminthes, ठीक है। पांच क्लास कौन है भाई, देखिए, पहला है रोटीफेरा, ठीक है, पहला क्लास कौन सा है? रोटीफेरा। दूसरा है गैस्ट्रोट्राइका, ठीक है, रोटीफेरा और गैस्ट्रोट्राइका। और तीसरा क्या है? काइनोराइंचा, काइनोरिंचा, ठीक है। तो रोटीफेरा, गैस्ट्रोट्राइचा और काइनोरिंचा। और चौथा क्या है? निमेटोमार्फा, निमेटोमार्फा। और पांचवा है Nematoda, पांचवा है nematoda. Nematoda is the very very most important, ठीक है, यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन? Nematoda. देखिए रोटीफेरा जो होता है इसे क्या कहा जाता है? व्हील एनिमल क्यूल, इसे कहा जाता है व्हील एनिमल क्यूल भी कहा जाता है। और इसके जो एग्जाम्पल हैं कौन कौन से हैं, जैसे फिलोडिना और रेटोरिया, ठीक है, रोटेरिया और फिलोडिना इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है, फिलोडिना और रोटेरिया किसके? रोटीफेरा के। देखिए रोटीफेरा, रोटेरिया, ठीक है, ऐसा आप समझिए। गैस्ट्रोट्राइका में क्या है भाई, गैस्ट्रोट्राइका में क्या है, इसका एग्जाम्पल है लेपिडोडर्मेला, लेपिडोडर्मेला इसका एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है भाई? गैस्ट्रोट्राइका का, ठीक है। और किनोरेंचा का कौन सा एग्जाम्पल है, इसमें आता है इकाइनोडर्म्स। कौन आते हैं भाई? इकाइनोडर्म, इकाइनोडिरीस, ठीक है, ऐसा कहिए। इसमें इकाइनोडिरीज नहीं, आप कहेंगे इकाइनोडर्म कहाँ से आ गया भाई, इकाइनोडर्म तो एक तो फाइलम ही है, ठीक है, इकाइनोडिरीज इसका एग्जाम्पल है काइनोरिंचा का। और निमेटोमार्फा का एग्जाम्पल जो है नेक्टोनिमा, ठीक है, निमेटोमार्फा का एग्जाम्पल है नेक्टोनिमा, यन यन, ठीक है, निमेटोनिमा।
निमेटोमार्फा का एग्जाम्पल नेक्टोनिमा। और यहाँ जो मैं वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है Nematoda. Nematoda देखिए, Nematoda को कॉमनली राउंड वर्म ये होते हैं। क्या होते हैं भाई? कॉमनली राउंड वर्म, ये गोल कृमि होते हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है? सभी इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं, सबसे तो बहुत ही ज़बरदस्त, ठीक है, तगड़ा एकदम इसका जो है इंपॉर्टेंट है भाई कौन? स्कैरिस। स्कैरिस के बाद इसमें वुचेरेरिया भी है, बाउचेरिया जिसे कुछ लोग बोलते हैं, वुचेरेरिया, और इंटीरोबियस है और एनसाइलोस्टोमा है, ठीक है। तो चार हैं, कौन? स्केरिस है, वुचेरेरिया है, इंटीरोबियस है और एनसाइलोस्टोमा है, ठीक है। चलिए पहले कुछ इनके कॉमन नेम जो आते हैं, कॉमन, ये देखिए इस फाइलम से कॉमन नेम भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि इनको क्या कहा जाता है, फलाना ढिमका लिमका क्या कहा जाता है, इसको भी थोड़ा सा देख लिया जाए। देखिए यहाँ पर जो वुचेरेरिया, पहला वुचेरेरिया बैंक्राफ्टी है, इसको फाइलेरिया वर्म कहते हैं। इसके कारण ही क्या होता है, हाथी पाव रोग, फाइलेरिया रोग, ठीक है। वुचेरेरिया बैंक्राफ्टी के को कहा जाता है फाइलेरियल वर्म, ठीक है, फाइलेरियल वर्म कहा जाता है। तो आप ऐसा कहिए उफ, उफ, डब्लू को आप डब्लू यू उ और एफ से एफ, यानी उफ। वुचेरेरिया बैंक्राफ्टी का क्या नाम है? फ से फाइलेरियल वर्म। और अगला है एसी, देखिए ए एस्केरिस को क्या कहा जाता है? कॉमन राउंड वर्म, ठीक है, एसी कॉमन राउंड वर्म कहा जाता है इसको, ठीक है, उफ एसी ऐसा। और इंसाइलोस्टोमा को क्या कहा जाता है? इंसाइलोस्टोमा को कहा जाता है हुक वर्म, ठीक है। आह ए एच, एसी पाया तो आह किया, पहले गर्मी लग रही थी तो उफ किया, उचेरेरिया फाइलेरिया वर्म, और एसी मिला एस एस्केरिस कॉमन राउंड वर्म, और फिर आह किया, एनसाइलोस्टोमा को कहा जाता है हुक वर्म अथवा इसे अमेरिकन मर्डरर कहा जाता है। अरे भाई बाप रे बाप, अमेरिकन मर्डरर कहा जाता है इसको, ठीक है। और अगला क्या है भाई, इंसाइलोस्टोमा को ध्यान रखिएगा, इसको हुक वर्म कहा जाता है, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, Ancylostoma hookworm, Ancylostoma hookworm American murderer है। लोआ लोआ, चला भाई अब इसको लोआ लोआ ना कह करके हम कह दिए लोई, ठीक है, लो से लोआ, लोआ ई से क्या आई वर्म, ठीक है, आई वर्म के नाम से जाना जाता है लोआ लोआ, ठीक है। और अगला क्या है इसमें, इंटीरोबियस। इंटीरोबियस को क्या कहा जाता है, पिन वर्म अथवा सीट वर्म, ठीक है, इंटीरोबियस को कहा जाता है पिन वर्म अथवा सीट वर्म कहा जाता है इंटीरोबियस को, ठीक है। अब ड्रैकनकुलस को क्या कहा जाता है, अगला पॉइंट जो है ड्रैकनकुलस को क्या कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है Guinea worm, Guinea worm DG, ठीक है, डीजी, डीजी साहब आ गए भाई। ड्रैकनकुलस को कहा जाता है गिनिया वर्म। और ये है ट्राइचूरिस, ट्राइचूरिस इसको क्या कहा जाता है भाई, ट्राइचूरिस को व्हिप वर्म, व्हिप वर्म कहा जाता है ट्राइचूरिस को। और यस के बाद टी आ गया भाई, तो स्ट्रॉन्ग गाइलॉइड्स को क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है थ्रेड वर्म, ठीक है। चलिए अब इसके कुछ जो है फिगर भी देख लिया जाए कि इसके अंतर्गत कौन कौन शामिल किए गए हैं, कौन कौन आते हैं, उनको भी थोड़ा सा देख लिया जाए, पहचान लिया जाए कि Aschelminthes का आखिर जो थोबड़ा है कैसा है, इसके जंतुओं के थोबड़े को कैसे देखा जाए तो उसको भी देख लिया जाए। तो दोस्त ये देखिए आप, इस Aschelminthes अथवा Nemathelminthes के जो सदस्य हैं ये हैं इनके फिगर, थोबड़े कैसे देखने में ये दिखते हैं। तो आप देख रहे हैं कि यह फिगर जो है यह है एस्केरिस, ठीक है। यह किसका फिगर है? एस्केरिस का। यह मेल है और ई वाला फीमेल है, ठीक है। मेल फीमेल, आप देखिए फीमेल, फीमेल जो है ये लंबी है भैया, ज़्यादा लंबी है किसकी तुलना मेल। तो आप ऐसा ना सोचिए कि हावी हो जाएगी इसके ऊपर, ये भाई इसकी भाई एक बनावट है और ये छोटे छोटे से जंतु हैं। एस्केरिस को जो है आप जानते हैं कि कॉमन राउंड वर्म कहा जाता है, कॉमन राउंड वर्म कहा जाता है, सामान्य गोल कृमि कहा जाता है। अब इसकी हम इसे ही हम लोगों को एक्सप्लेनेशन एकदम देखना है, किसको, एस्केरिस को ही बिल्कुल विस्तार से पढ़ना है, ठीक है, विस्तार से पढ़ना है। और दूसरा जो है, दूसरा ये आप देख रहे हैं वुचेरेरिया, ये कौन है? वुचेरेरिया, कुछ लोग इसे पढ़ते हैं वाउचेरिया, ठीक है। तो ये इसे कहा जाता है फाइलेरिया वर्म, फाइलेरिया वर्म, ये फाइलेरिया रोग उत्पन्न करता है कौन? वुचेरेरिया, ठीक है, उफ। और तीसरा आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से है इसका फिगर, जो तीसरा है एनसाइलोस्टोमा है। कौन सा है ये? एनसाइलोस्टोमा हुकवर्म, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है? हुकवर्म कहा जाता है एनसाइलोस्टोमा को। तो चलिए दोस्त, बस आज की हमारी इस क्लास में बस यहीं तक, फिर मिलेंगे। Okay, thank you.